India और west indies का दौरा शुरू होने में अब कुछ ही दिन बाकी है। 12 जुलाई को टेस्ट सीरीज से इस दौरे की शुरुआत होने वाली है, जिसमें 2 टेस्ट, उसके बाद 3 ODI और 5 T20 की सीरीज खेली जाएगी। इसी बीच इस दौरे से रिलेटेड एक अपडेट बड़ी सामने आई है कि west indies cricket board ने अपने 2 अहम गेंदबाजों को वापस घर west indies में बुला लिया है। वो 2 गेंदबाज जो वर्ल्ड कप क्वालिफायर में west indies की टीम का हिस्सा थे। बता दें, वर्ल्ड कप 2023 के क्वालिफायर मुकाबले चल रहे थे, जिसमें पहली बार हिस्ट्री में 4 बार की champion West Indies World Cup 2023 के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई है। पहली बार west indies हमें वर्ल्ड कप में नज़र नहीं आने वाली है। जब west indies world cup की रेस से बाहर हो चुकी है, तो ऐसे में west indies cricket board ने फैसला लिया और अपने 2 अहम गेंदबाज Alzarri जोसेफ और जेसन Holder को वापस घर west indies बुला लिया, ताकि वो घर आकर प्रैक्टिस कर सके और जो इंडिया के साथ सीरीज़ होने वाली है उसका हिस्सा बन सके। Desmond Hughes West Indies men's team के जो लीड सिलेक्टर है, उनका बयान आया कि जेसन एंड Alzarri सभी फॉर्मेट में हमारे 2 प्रमुख गेंदबाज हैं। हमारे पास भारत के खिलाफ आगामी सीरीज़ के लिए एक पूरा कार्यक्रम है, जहां हम नई ICC विश्व टेस्ट चैंपियनशिप शुरू करेंगे। इसके बाद ODI और 5 T20 होंगे। इसलिए हमने बातचीत की और ये महसूस किया गया कि इस समय सबसे अच्छा कदम ये है कि हमारे 2 प्रमुख गेंदबाज जिम्बाब्वे से जल्दी लौट आए। जी हाँ, अब west indies के जो अहम गेंदबाज है Alzarri जोसेफ और जेसन Holder, ये अपनी टीम west indies से जल्दी जुड़ेंगे और हमें जो west indies की टेस्ट टीम हो सकती है उसमें नज़र आ सकते हैं। जल्दी इन दोनों की सीरीज़ शुरू हो जाएगी। 12 जुलाई से टेस्ट की शुरुआत हो जाएगी। 12 से 16 जुलाई पहला टेस्ट चलने वाला है, जिसके बाद दूसरा टेस्ट शुरू होगा 20 से 24 जुलाई और उसके बाद ODI series शुरू हो जाएगी। जो पहला ODI होगा 27 जुलाई को होगा, दूसरा ODI 29 जुलाई, तो तीसरा ODI होगा 1 अगस्त को और उसके बाद शुरू हो जाएगी 5 T20 की सीरीज़। पहला T20 होगा 3 अगस्त को, दूसरा 6 अगस्त, तीसरा 8 अगस्त, चौथा 12 अगस्त, तो पांचवा T20 आखिरी जो मुकाबला होगा west indies और इंडिया के बीच वो होगा 13 अगस्त को। अब आप लोग कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं इंडिया और west indies के इन सब मुकाबलों के लिए, मुझे फटाफट से कमेंट में ज़रूर बताइए। आप देखिए toofan sports, इस वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।